इतनी जिज्ञासा है कि ये पांच पांडव अब आपने कैसे खड़े कर रखे हैं यहाँ?
ये पांच Pandav sir Genius Military Acedemy के स्टूडेंट हैं और कई बार ये होता है ना कि कई बारी कोई चीज़ें होती है इत्तेफाक से मिलती रहती हैं। तो ये पांच जो पांडव हैं इनका रूम नंबर भी पाँच था और ये पांचों एक ही गांव से बिलोंग करते हैं, झज्जर से, और पांचों का Selection हो गया है और पांचों एक ही यूनिट के अंदर गए हैं।
कहते हैं कि लहर पर हक साहिल का नहीं, कब बदल जाए पता कुछ दिल का नहीं। ए लक्ष्य के भटके राही सुनो, दोष राहों का है मंजिल का नहीं। जब राह दिखाने वाली ऐसी Genius आर्मी एकेडमी Hansi में हो तो मंजिल दूर नहीं होती, अनायास अपने आप चली आती है। ऐसी दो शख्सियत से मैं मिलवा रहा हूँ। सुरेंद्र सिंह मार जी मेरे साथ आ जाइएगा। सुरेंद्र सिंह मार जी, जिनसे मैं, जो डायरेक्टर हैं इसके Genius Military Acedemy के, और बच्चों का भविष्य संवारते हैं और साथ ही बहुत खूबसूरत बोल रहे थे। अभी मंचासीन हैं अभी भी एस एस यादव जी, जो आर्मी में रहे और एक उसके बाद अध्यापन कार्य में भी रहे, और सुरेंद्र सिंह मारजी के साथ मिलकर ये जीनियस एकेडमी जो राम सिंह कॉलोनी के बिल्कुल नीचे, यानी कि पुल के नीचे बनाई गई है। मैं जानूंगा सर आपसे, मुझे बड़ी प्रसन्नता हो रही है। सबसे पहले तो I am very much curious कि मुझे इतनी जिज्ञासा है कि ये पांच पांडव अब आपने कैसे खड़े कर रखे हैं यहाँ?
ये पांच Pandav sir Genius Military Acedemy के स्टूडेंट हैं और कई बार ये होता है ना कि कई बारी कोई चीज़ें होती है इत्तेफाक से मिलती रहती हैं। तो ये पांच जो पांडव हैं इनका रूम नंबर भी पाँच था और ये पांचों एक ही गांव से बिलोंग करते हैं, झज्जर से, और पांचों का Selection हो गया है और पांचों एक ही यूनिट के अंदर गए हैं। तो ये पांच पांडव एकेडमी की शान है और इन बच्चों ने जो मेहनत करी, जो हमने मेहनत कराई, जैसे हमने गाइडलाइन किया वैसे ही बच्चों ने हमारी गाइडलाइन सुन के या हमारी बातें मान के जो Selection दिया है, आज Genius Military Acedemy बहुत ज़्यादा खुश है। और ऐसी खुशी मैं तो ये कहता हूँ कि हमेशा आती रही। और हर भर्ती के अंदर हिंदुस्तान के अंदर कोई भी भर्ती आती है, डिफेंस की खासकर मैं बात करूँ तो हर भर्ती में हमारे बच्चे Selection होके जाते हैं। और जो AOC भर्ती 2023 थी उसके अंदर टोटल इंडिया के अंदर सत्रह सौ तिरानवे पोस्ट थी। और नौ स्टेट की बात करूं मैं, हरियाणा, पंजाब जी, आर्मी ऑर्डिनेंस कोर के अंदर नौ स्टेट के अंदर सबसे ज़्यादा बच्चे मेरे पास थे।
आर्मी ऑर्डिनेंस कोर, यही है ना?
और मैंने यूट्यूब चैनल भी है Genius Military Acedemy के नाम से, और जी, और ज़्यादातर जो बच्चे थे हमारे पास यूट्यूब चैनल देख के आए थे, क्योंकि बिहार से, यूपी से, महाराष्ट्र से, एमपी से, राजस्थान से, जे एंड के से, तो जितने भी बच्चे आए थे यूट्यूब चैनल देख के आए थे।
ऑब्वियसली ऑब्वियसली
और जो यूट्यूब चैनल पे हमने कमिटमेंट किया था कि भाई हम आठ घंटे क्लासेस लगाएंगे, दिन में आपका एक टेस्ट लेंगे, तो बच्चों को सेम चीज़ यही मिली। और उसी चीज़ को बच्चों ने जैसे हमने मेहनत कराई, हमारे जो टीचर थे, हमने सबसे पहले जब कोर्स स्टार्ट किया था उससे पहले हमने जो टीचर थे एकेडमी के ऊपर जो हमारे टीचर पढ़ाते हैं उनका हमने एक वीडियो जारी किया था। उस वीडियो में हर टीचर ने अपना इंट्रोडक्शन दिया था।
जो फैकल्टी रखते हैं आप।
जी बिल्कुल। और हमारी फैकल्टी इतनी अच्छी है कि हर बच्चे ने सबसे पहले जो भी बच्चा हमारे पास फ़ोन करके आता था कि सर मैंने एकेडमी ज्वाइन करनी है, तो सबसे पहले हम ये पूछते थे कि जो हमारी फैकल्टी पढ़ाती है आपने उसकी क्लास कैसे लगी, तो बच्चा बोलता था मेरे टीचर की हर चीज़ समझ में आ रही है। तब बच्चा आता था, तब हम बच्चे को बोलते ठीक है बेटा आप एकेडमी आ जाओ। और मात्र सात हज़ार रुपये फीस थी हमारी, जिसमें खाना पीना रहना सब कुछ उसके अंदर था।
हम्म, मैं जानता हूँ।
और आठ आठ घंटे की हमने मेहनत कराई है। उसके बाद मैं सेल्फ स्टडी की बात करूं तो रात के बारह बजे तक बच्चे सेल्फ स्टडी करते थे और सुबह पाँच बजे उठ लेते थे, पाँच बजे फिर पढ़ना शुरू करते थे। तो मैं ये मानता हूं कि आज Genius Military Acedemy की फैकल्टी स्टाफ, जैसे सर की बात करूं तो सर आर्मी के अंदर,
हाँ, राव साहब की बात है। सर।
हाँ, आर्मी के अंदर जैसे इकतीस साल सर ने नौकरी करी है तो टीचर ही थे वहाँ पे भी। उसके बाद में रिटायरमेंट होने के बाद में सर ने जैसे हरियाणा लेक्चरर की जॉब की है। उसके बाद में जो एकेडमी का जो माहौल है, आपको पता है, देखो स्टाफ अगर सही है तो माहौल अपने आप बन जाता है। अगर घर का मेंबर जो मुखिया होता है, अगर वो डिसिप्लिन में है ना तो परिवार पूरा डिसिप्लिन में चलता है।
जी।
तो Genius_Military_Acedemy के जो रूल रेगुलेशन है वो सेम आर्मी की तरह ही है। अगर कोई बच्चा यहाँ से जाता है, छुट्टी जाता है, तो हम उसका लीव सर्टिफिकेट बनाते हैं जैसे आर्मी के अंदर बनता है।
इतना डिसिप्लिन मेंटेन करने में कितनी मशक्क़त करनी पड़ती है आपको?
और देखो सर, सुबह पाँच बजे लगते हैं और रात के ग्यारह बज जाते हैं। तो हम तो पूरे दिन बस बच्चों को यही मोटिवेट करते हैं कि बेटा मेहनत करो, अपने माँ बाप के, अपने खुद के और अपने देश के लिए कुछ न कुछ करके जाओ, सपने पूरे करो। देश के लिए आप जो भी करोगे वो कम है।
सर आप स्वयं आर्मी में रहे हैं और उसके बाद ऐसे बच्चे तैयार कर रहे हैं, इनको पैट्रियोटिक यानी कि एक सेंटिमेंट भी देते हैं, इनके अंदर भावना भी देते हैं और इनको मेंटली प्रिपेयर भी करते हैं, इनके पेरेंट्स को भी और इनको खुद को भी।
जी
जाइएगा आप AOC में, और जहाँ दो ट्रेड बता रहे हैं आप।
हाँ, इसके अंदर सर दो ट्रेड थी AOC army ordnance corps के अंदर, जिसमें 544 पोस्ट तो थी फायरमैन की और बारह सौ उनचास पोस्ट थी ट्रेडमैन की। तो दोनों ट्रेड के बच्चे हमारे पास आए थे कि और क्लास भी इनकी सेम थी, पैटर्न सेम था दोनों का, एग्ज़ाम भी सेम था।
पैटर्न सेम था
तो मैं ये मानता हूँ कि जितने इंडिया में मेरे पास जो लगभग आसपास के हरियाणा के आसपास के जो राज्य के बच्चे जो मेरे पास आए थे या जो अदर एकेडमी वालों ने मेरे पास फ़ोन किया, हाँ बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं।
और डिजिटली भी आपसे कनेक्शन में आए होंगे।
मैं तो ये मानता हूँ कि तीस चालीस बच्चे तो ऐसे मेरे पास फ़ोन करके आए हैं जिन बच्चों ने ये बोला कि सर हम आपका यूट्यूब चैनल देखते थे और आपकी बातों से हम मोटिवेट होके हम Selection लिया हमने।
बजाइएगा तालियां, बजाइए तालियां। पांच पांडव जी मेरे नजदीक आ जाओ, आप नीचे आ जाइए। महाभारत में तो हमने सुना कि पांच पांडव होते थे और जिनका सारथी कृष्ण भगवान बने थे, और इनके सारथी कृष्ण भगवान मैं कहूँ सुरेंद्र सिंह मार जी को जो है तो वो अतिशयोक्ति नहीं होगी। ये बड़ा सीक्वेंस है और बहुत कोइंसिडेंस है कि पांच स्टूडेंट्स और एक कमरे में रहना और पांचों को ही Selection हो जाना, ये कैसा लगता बेटे?
बहुत अच्छा लगता है सर ये।
कैसे आपके यानी कि हम जो कुंडली देखते हैं ना, विवाह करते हैं पति पत्नी की, जब उतने तो गण उनके भी नहीं मिलते जितने तुम्हारे पांचों के मिल गए एक कमरे के अंदर। ये, ये कैसे हुआ?
सर दो तीन तो मेरे साथ बचपन से है, नर्सरी क्लास है, पांचवा Selection हो गया सर।
और पांचों का Selection हो गया और पांच नंबर कमरे में बता रहे सर, जैसे बता रहे थे।
पाँच नंबर कमरे, पाँच नंबर कमरा था सर, पाँच थे उस कमरे में हम, और सर पांचों का एक ही सेंटर आया सर।
आइकॉन किसको मानते हैं, रोल मॉडल किसको मानते हैं?
आई कौन सुरेंद्र सर को मानते सर।
हैं?
ये सर।
सुरेंद्र सिंह मार जी को मानते हैं, राव साहब को मानते हैं, ये यादव जी हैं।
यादव जी, आपको भी आइकॉन मानते हैं, आपको तो सिंहमार जी आइकॉन मानते हैं।
तो सर ये तो बच्चों के प्रति हमारा प्रेम है, सौभाग्य है हमारा कि हमें इनको जो है इनके मुकाबले हम अपनी तरफ से जो है भरसक प्रयास करते हैं कि बच्चे जो है ज़्यादा से ज़्यादा हमारी एकेडमी से कामयाब होकर के जाएँ।
कामयाब हुए हैं। बता रहे थे कि 40 से ज़्यादा स्टूडेंट्स डिफरेंट स्टेट के बच्चे आपके कनेक्टिविटी में आते हैं। Genius Military Acedemy Hansi और अपने जीनियस यानी कि उस नाम को सार्थक कर रही है। सिंह मार जी का जो वर्त निकल के आती है, जब ये बच्चे जाते हैं ना तो इनसे आशीर्वाद लेके जाते हैं। मैं देख रहा था कि इनके फुटस्टेप को छू रहे थे ये बच्चे। तो सर मैं इतना ही चाहूँगा कि आप बहुत घर से पैसा लगाकर इन बच्चों का भविष्य संवार रहे हैं, ये एक छोटी बात नहीं है। और हांसी के अंदर बेस्ट एकेडमी है दोस्तों, मेरे व्यूअर्स ये ध्यान रखिएगा, जिसको बच्चे को नौकरी सिक करवानी है, मिल दिलवानी है और आर्मी में भेजना है या पुलिस में भेजना है तो सिंह मार जी की शरण में आ जाइएगा। Genius Military Acedemy जो है राम सिंह कॉलोनी के अंदर जस्ट नदी के नीचे है और बहुत ही हाइजेनिक सब कुछ बता रहे थे राव साहब, सब कुछ बड़ा रीजनेबल रेट के ऊपर। सर मैं साधुवाद देता हूं आपको और आपकी पूरी फैकल्टी को और जितने अभिभावक आए हैं और जितनों ने सक्सेस मिली है इन सबको देता हूं। ये बड़ा भागीरथ कार्य है। आपकी एकेडमी इसी तरह फलीभूत हो और आप ऊंचाइयों को छुएं। एक आर्मी पर्सन को तो हम सैल्यूट कर सकते हैं, एक आर्मी पर्सन को तो मैं सैल्यूट कर सकता हूँ और इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। ये जीनियस आर्मी एकेडमी है जो बच्चों का भविष्य संवारती है। देखते रहिए Hansi KI AWAJ, outstanding Genius Army Academy.